दोस्तों, आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जिनका एको का मोबाइल प्रोटेक्शन प्लान Activate नहीं है। अगर इस ड्यूरेशन के अंदर आपका कोई भी फ़ोन डैमेजेस हो जाता है तो आप कैसे Claim ले सकते हैं, इवन अगर आपका स्क्रीन भी जा चुका है। सारा प्रोसेस बताऊंगा, अपने एक्सपीरियंस के बेस पर बता रहा हूं क्योंकि मेरा फ़ोन भी कुछ इस प्रकार से हुआ था। डैमेज कुछ भी हो सकता है, फिजिकल डैमेज हो सकता है, लिक्विड डैमेज हो सकता है। रीज़न जाने तो इसके पीछे का रीज़न ये है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने फ़ोन सात तारीख को ख़रीदा और प्रोटेक्शन प्लान आठ तारीख को। जब आप दो प्रोडक्ट को अलग अलग कार्ड से ख़रीदते हैं तब आपको ये प्रॉब्लम आती है एक्टिवेशन की। अगर आप दोनों ही कार्ड, दोनों ही प्रोडक्ट को सेम कार्ड से ख़रीदेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, आपका जो प्रोडक्ट है इंस्टेंटली Activate हो जाता है। अब Activate करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ये लिंक मिलेगा, Activate का लिंक, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपके सामने कुछ इस प्रकार का वेब पेज खुलेगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, कुछ चीज़ें आपको पहले से डाउनलोड कर लेनी है, जैसे मोबाइल का इनवॉइस, मोबाइल का पे स्लिप और जो इंश्योरेंस है उसका भी इनवॉइस डाउनलोड करना है। इसके बाद आपको लेट्स गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको I M E I number डालना है। अगर आपका फ़ोन ऑन है तो आप star hash zero six hash करके कर सकते हो, अगर नहीं है तो पे स्लिप में आपको मिल जाएगा invoice number, sorry I M E I number. आप उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल ID डालना है जो अमेज़ॉन पे रजिस्टर्ड है, ध्यान रहे वही डालना है, अदरवाइज़ Claim नहीं मिलेगा आपको। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको जो फ़ोन आपने परचेज़ करा था वो सिलेक्ट करना है, टुडे या यस्टरडे। अगर आपने कोई पहले ख़रीदा था कुछ डेट मंथ पहले या दस दिन पहले, पंद्रह दिन पहले, तो आपको वो डेट जो है सिलेक्ट कर लेना। आप इसके लिए इनवॉइस का सहारा ले सकते हो, वहाँ पे आपको परचेजिंग डेट मिल जाता है। इसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करिए। यहाँ पे आपको इनवॉइस जो है डाउनलोड करनी, अपलोड करनी है जो आपने पीडीएफ में पहले डाउनलोड किया था मोबाइल का। जैसे आप इसके बाद बिल को या इनवॉइस को आप अपलोड करेंगे, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको फिर से I M E I number डालना है। अगर आपका फ़ोन ऑन है तो उस केस में आपको दूसरे फ़ोन से स्टार है जीरो सिक्स करके ई एम आई नंबर आएगा। उसके बाद आपको कैप्चर करके अपलोड कर देना है। अगर आपका फ़ोन ऑफ है, स्क्रीन नहीं आ रही, तो आपको पे स्लिप डाउनलोड करना है, उस अपलोड करना है उस कंडीशन में। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है इनवॉइस का इनवॉइस डाउनलोड अपलोड करना है प्रोटेक्शन प्लान कवर का। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। कुछ टाइम लेगा, आपको thank you का एक मैसेज आ जाएगा। तीन से चार दिन के अंदर आपको रिवर्ट मिल जाता है। और उसके बाद जैसे Activate हो जाएगा तो यहाँ पे आपका आपका फ़ोन का डिवाइस का नाम आ जाएगा। ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस के बेस पे कह रहा हूँ क्योंकि मेरे साथ भी ऐसे प्रॉब्लम आई थी और मेरा फ़ोन रिपेयर होके मुझे दो से तीन दिन के अंदर मिल गया था। काफ़ी फास्ट सर्विस है, आप डोर स्टेप का पिक एंड ड्रॉप की फैसिलिटी भी ले सकते हो। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा। Thank you so much यहाँ तक बने रहने के लिए।